नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। बीपीएससी सड़सठवीं पेपर लीक मामले में बड़ा कार्रवाई बिहार सरकार ने कर दिया है। जी हां, बीपीएससी सड़सठवीं परीक्षा के पीटी परीक्षा में आरा यानी भोजपुर जिला के आरा से परीक्षा का पत्र जो है लीक हुआ था, जिसको लेकर पूरे बिहार में खलबली मच गई थी और बिहार के साथ साथ पूरे देश में इस बात की चर्चा हो रही थी कि आखिर इतना बड़ा एग्जाम का पीटी परीक्षा लीक कैसे हो गया। जब ईओ ने इसमें जांच की प्रक्रिया को आगे बढ़ाया था तो पता चला था कि एक सॉल्वर गैंग है जो इस घटना को अंजाम दिया है, यानी कि सॉल्वर गैंग ही पूरे देश के अलग-अलग शहरों में रहकर इस परीक्षा के पेपर को लीक करने का काम कर रही थी। जिसके बाद ईओ अधिकारियों ने छापेमारी की और छापेमारी करने के बाद उसमें से कई लोगों को गिरफ्तार किया था। लेकिन इसी बीच तत्कालीन घोसवरी के BDO जयवर्धन गुप्ता को बिहार सरकार ने बर्खास्त करने का फैसला ले लिया है और जयवर्धन गुप्ता को बिहार सरकार ने बर्खास्त कर दिया है। उन पे आरोप है कि पेपर लीक मामले में वो भी शामिल थे। चूंकि आरा के जिस केंद्र से पेपर लीक हुआ था वहां के मजिस्ट्रेट जयवर्धन गुप्ता ही थे और जयवर्धन गुप्ता इससे पहले की अगर बात करें तो जयवर्धन गुप्ता पर लोहिया स्वच्छता योजना में भी धांधली करने का आरोप लगा था। साथ ही लोहिया स्वच्छता योजना में जियो टैग की जो प्रक्रिया हुई थी उसमें भी काफ़ी धांधली की बात सामने आई थी। साथ ही साथ 5 साल पहले जयवर्धन गुप्ता जो BDO थे घोसवरी के, उन पे घूस लेने यानी कि रिश्वत लेने का भी आरोप लगा था। उस मामले में भी कार्रवाई हुई थी और प्रक्रिया आगे चल रही थी और आखिरकार बिहार सरकार ने इस मामले को मजबूती के साथ एक्शन लिया। एक्शन लेने के बाद जयवर्धन गुप्ता को बर्खास्त करने का फैसला कर लिया। तो बीपीएससी पेपर लीक मामले पे अब तक कुल 16 लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है, लेकिन ये बर्खास्तगी का पहला मामला आया है जिसमें बिहार सरकार ने BDO यानी कि जो मजिस्ट्रेट थे उनको बर्खास्त करने का फैसला किया है। हालांकि कॉलेज जो आरा का कॉलेज था वहां के प्रिंसिपल अभी भी इस मामले में सिर्फ जांच की प्रक्रिया से गुजर रहे हैं, उन पर अभी तक कोई ठोस कार्रवाई सरकार ने नहीं की है। लेकिन बीपीएससी के पेपर लीक में जो सड़सठवीं पीटी परीक्षा का पेपर लीक हुआ था, ये कार्रवाई से इतना जरूर कहा जा सकता है कि सरकार के साथ साथ जो इस मामले में खास करके पेपर लीक मामले में जो लोग सम्मिलित थे उनको एक कड़ा मैसेज देने का काम किया गया है। हालांकि सॉल्वर गैंग के अब भी कई मेंबर हैं, कई सदस्य हैं जो ईओ के गिरफ्त से बाहर हैं, यानी कि जांच टीम के गिरफ्त से बाहर हैं। तो बीपीएससी की तैयारी करने वाले छात्रों अभ्यर्थियों के लिए एक बड़ी खबर थी। उनको थोड़ा सुकून जरूर मिल रहा होगा कि सरकार इस मामले में कार्रवाई तो जरूर कर रही है। इस खबर के बारे में आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।